हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपको Numerical Analysis में डिफरेंस इक्वेशन में दो लेक्चर कराए हैं और आज तीसरा लेक्चर आया लेकर आया हूं, जिसमें बताऊंगा आपको GENERATING FUNCTION और बहुत अच्छी तरह समझाऊंगा। पूरी कोशिश करूंगा कि आपको एक एक पॉइंट समझ में आए। और मैंने पूरी Numerical Analysis की playlist की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप लेक्चर बाय लेक्चर क्रम से करेंगे तो पूरी न्यूमेरिकल मेथड या Numerical Analysis जो भी आपकी बुक का नाम हो वो पूरा हो जाएगा। और मेरी जो ये बुक है Numerical Analysis, ये Bsc क्लासेस में, Bsc फाइनल में है, बीसीए में है और बीटेक क्लासेस में है। सभी का लगभग सेम सिलेबस होता है, तो आप एक तरफ से लेक्चर बाय लेक्चर करेंगे। तो चलिए आज हम बता रहे हैं आपको GENERATING FUNCTION. तो मैं एक सीरीज लूंगा, एक नई स्टाइल में बताऊंगा आपको कि GENERATING FUNCTION क्या होता है और उसकी सीक्वेंस क्या होती है। तो सीक्वेंस के लिए मुझे कोई सीरीज लेनी होगी। तो मान लीजिए मैं एक सीरीज ले रहा हूं, Let us consider a series y t equal to y naught, y1t, y2t square, y3t cube, y4t4 dot dot, where y naught, y1, y2 be a real sequence. Now अब मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, इधर देखिए yt equal to इसको मैं लिख सकता हूं सिग्मा h इक्वल जीरो से इंफिनिटी yh और t की पावर h। अब समझना आप कि GENERATING FUNCTION क्या होता है और उसकी सीक्वेंस क्या होती है। यदि सीक्वेंस दे रखी हो तो GENERATING FUNCTION क्या होता है। तो यहां आप जीरो रखेंगे तो y not और t की पावर जीरो की वैल्यू वन, कहने का मतलब y not आएगा, जीरो रखने पर यह लिख रहा। अगर यहां जीरो के बाद आप एक रखेंगे, इसमें पूरे में रख के देखिए ये आ जाएगा, फिर दो रखेंगे ये आ जाएगा, तीन रखेंगे ये आ जाएगा, चार रखेंगे ये आ जाएगा। कहने का मतलब y t is the generating function of this, और यहां पर एंड ये y h is a sequence of y t। तो ये जो yh है ये सीक्वेंस कहलाएगी yt की, ठीक है। yt is the generating function, ये GENERATING FUNCTION है, इसमें आती है सीक्वेंस। तो सीक्वेंस कैसे दिखाएं, तो yh is the sequence of generating function yt। तो ये लिख दिया yh is a sequence of, मैं ऐसे लिखे देता हूं generating function of y t. तो जो भी क्वेश्चन मैं अब लूंगा उस क्वेश्चन की इससे कंपेयर करके हम आपको अलग अलग सीक्वेंस बताएंगे, और अगर सीक्वेंस दे रखी हो तो हम फिर उसका फंक्शन कैसे बनाते हैं वो आज सारी बातें बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहला topic, some special generating function, जिनकी मैं टेबल बनाऊंगा उनमें से कुछ आपको प्रूफ करके भी दिखाता हूं। The function is given by y t, ये दे रखा है function y t equals to one upon one minus t is the generating function है ऑफ द कांस्टेंट सीक्वेंस. इसकी कांस्टेंट सीक्वेंस ये होती है वन वन। जब किसी की सीक्वेंस सेम हो one one one, two two two, three three, तो ऐसी सीक्वेंस कांस्टेंट सीक्वेंस कहलाती है। तो इसकी सीक्वेंस वन है, हर बार वन वन ही आएगा, तो वो क्या कहलाएगी, कांस्टेंट सीक्वेंस। आइए ये कैसे आती है वो देखते हैं। इसको मैं लिख सकता हूं वन माइनस टी की पावर माइनस वन। इसे बाइनोमियल थ्योरम से हम खोलेंगे तो ये बनेगा one plus t plus t square plus t cube plus t four dot dot. हमने यहां क्या देखा कि यहां why not की वैल्यू तो वन है, इससे कंपेयर करेंगे हर क्वेश्चन की, तो मैं लिखे देता हूं is compare ये वाला yt क्या है, y naught plus y one t plus y two t square dot dot. तो देखिए यहां why not की वैल्यू वन है, t का कॉफिशिएंट y one और यहां कितना है एक, इसका मतलब y one की वैल्यू भी एक। यहां t square का कॉफिशिएंट y two और यहां t square का कॉफिशिएंट भी वन। हमने यहां क्या देखा, इसकी sequence y naught y one y two अर्थात yh तक रखें तो सबकी वैल्यू सेम आएगी, क्या आएगी, सेम। तो इस क्वेश्चन को मैं इसको कैसे लिख सकता हूं ये भी देखिए, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं h इक्वल जीरो से लेकर इंफिनिटी वन इंटू टी की पावर h। आप यहां जीरो रखेंगे तो एक आएगा, वन रखेंगे तो भी एक t आएगा, टू रखेंगे यहां तो टी स्क्वायर, लेकिन ये वन वन ही रहेगा। देख लीजिए, इसका मतलब one is the sequence of this, ठीक। और कांस्टेंट क्यों है, हर बार one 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 ही आ रहा है। तो इस क्वेश्चन की सीक्वेंस कितनी रही, one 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 है, तो क्या कहेंगे हम, कांस्टेंट सीक्वेंस। अब मैं एक बात बताऊं, one is the sequence of the function one upon one minus t. याद रखोगे तो मैं लिख दूं इस बात को, प्रूफ तो यही हो गया, वन वन आ गया, तो मैं यहां लिख रहा हूं नोट करके, one is the sequence of the generating function फंक्शन यही लिखे देता हूं, one upon one minus t. तो generating function one upon one minus t हो तो उसकी सीक्वेंस क्या होगी, वन। वन सीक्वेंस हो तो उसका GENERATING FUNCTION क्या होगा, one upon one minus t. आप भूलेंगे तो नहीं। अब मैं ये बताता हूं कि ये कैसे खुलता है, यहां थोड़ी जगह है। तो वन प्लस एक्स की power n, one plus n x plus n n minus one upon factorial two into x square plus n n minus one n minus two factorial three x cube. अब आप यहां में n की जगह पे माइनस वन रख दें, x की जगह पे माइनस टी रख दें और इसे रखें तो ये बनता चला जाता है। तो चलिए सेकंड प्रूफ देखते हैं। यही सब कुछ लिख रहा है, केवल यहां चेंज है और इसकी सीक्वेंस वन वन आई है। इसकी सीक्वेंस देखेंगे क्या आएगी। ये क्वेश्चन दे रखा है, इसे मैं लिखूंगा वन माइनस टी की पावर माइनस के टू। कोई शक? आइए इसको भी मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूं कि ये आखिर कैसे आएगा। वन प्लस एक्स की power n, one plus n x plus n n minus one upon factorial two x square n n minus one n minus two upon factorial three x cube. ये तो आप सब जानते होंगे, क्लियर। अब मैं n की जगह पर माइनस टू रख रहा हूं पहले, ठीक है। तो चलिए वन प्लस एक्स की power minus two, one minus के टू एक्स, यहां माइनस टू, माइनस टू और one minus three upon factorial two का टू एक्स स्क्वायर, यहां minus two minus three minus के four upon six x cube. अब देखिए इससे टू से तो ये टू कट जाएगा और इससे ये सिक्स कट जाएगा। वन प्लस एक्स की power minus two, one minus two x minus minus plus three x square, फिर ये माइनस माइनस प्लस, फिर माइनस प्लस, ये फिर माइनस आएगा फोर एक्स क्यूब। क्लियर। अब मैं x की जगह पे रख रहा हूं माइनस के t, तो वन माइनस टी की power minus two, one plus two t plus के ही हो जाएंगे ये तो थ्री टी स्क्वायर, यहां माइनस रखोगे तो माइनस आएगा, तीन पावर है तो minus minus plus, plus four t cube dot dot. अब आइए किससे कंपेयर करेंगे, कंपेयर ऑन, ये लिख रहा कहां है, ये रहा, यही तो है, y naught plus y one t plus y two t square plus y three t cube. यहां देखिए why not की वैल्यू कितनी है वन, वाई वन की वैल्यू टू, वाई टू की वैल्यू थ्री, वाई थ्री की वैल्यू फोर, अर्थात इसकी सीक्वेंस कितनी आई वन टू थ्री फोर। तो कैसे लिखेंगे, so that the function generating function कितना है, one upon one minus t का whole square is a sequence one two three four dot dot. ये तो मैंने इसका प्रूफ कर दिया। अब मैं आपको नई कहानी बताऊंगा हर बार। नोट, ये मैं अपनी तरफ से बताता हूं आपको, ठीक है। आपका क्वेश्चन यहीं तक प्रूफ है। अब हमें ये देखना है कि वन टू थ्री सीक्वेंस है, इसे एच में कैसे लिखेंगे। चलिए, जैसे मैंने ये बोला था इसमें कि y h is a sequence, तो यहां वाई एच की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ये देखिए। इसी क्वेश्चन को वन माइनस टी की पावर माइनस टू, इसे मैं लिख सकता हूं सिग्मा एच इक्वल जीरो से इंफिनिटी और एच टी की पावर एच। अगर आप यहां एच प्लस वन बन जाएगा, एच प्लस वन टी की पावर एच। अब आप रख के देख लीजिए, क्योंकि ये जीरो दो तीन चार का एन प्लस वन होता है अगर फर्स्ट टर्म को छोड़ दें। अगर आप यहां जीरो रखेंगे तो यहां एक बचेगा और इसका मान भी वन हो जाएगा, ये लिख रहा। अगर आप यहां वन रखेंगे तो दो टी की पावर एक, ये लिख रहा। अगर आप यहां दो रखेंगे तो दो और एक तीन, टी की पावर दो, ये रहा। इसका मतलब ये रहा कि h plus one is a sequence of generating function. क्या है ये, one upon one minus t का होल स्क्वायर। तो कभी भूलेंगे तो नहीं। वैसे मैं इसकी छोटी सी टेबल भी बनाऊंगा, आप चिंता ना करें, ठीक है। पर मुझे प्रूफ कराने जरूरी है क्योंकि ये पेपर में आते हैं, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और हर राइटर की बुक में शुरुआत में यही मिलेंगे, ठीक है। थर्ड पार्ट देखिए, इसकी सीक्वेंस क्या होगी जब ये GENERATING FUNCTION है। इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, t और वन माइनस टी की पावर माइनस टू, ये मैंने अभी आपको बताई थी खोलकर। तो ये t और इसे आप खोलेंगे तो one plus two t plus three t square plus four t cube dot dot. T की मल्टीप्लाई करिए तो t plus two t square plus three t cube, three t cube plus four t four dot dot. इसमें आप जीरो जोड़ सकते हैं। तो जो मैंने लिखी थी, क्या लिखी थी, यहां दोबारा लिखे देता हूं, y naught y one t plus y two t square y three t cube dot dot. तो यहां why not की वैल्यू कितनी है, जीरो, वाई वन की वैल्यू वन, वाई टू की वैल्यू टू, वाई थ्री की वैल्यू थ्री। इसका मतलब इस क्वेश्चन की सीक्वेंस क्या रही, therefore the the generating function Y T is a sequence zero one two three, ठीक है। अब मैं नोट करके फिर लिखूंगा, तो पहले इसे सेट कर लीजिए। इसको हम कैसे लिखेंगे, क्या लिख रहा है, t upon one minus t का होल स्क्वायर, यहां zero plus t plus two t square, three t cube, four t four, five t five dot dot. जैसे इसको लिखते थे आप ऐसे सिग्मा h इक्वल जीरो से इन्फिनिटी वाई एच टी की एच, तो y h is a sequence of y t, तो यहां क्या आएगा वाई एच की जगह पर, ठीक है। तो इसे लिखता हूं मैं सिग्मा एच इक्वल जीरो से इन्फिनिटी एच और टी की पावर एच। अब आप चेक कर लीजिए, अगर जीरो रखेंगे तो टोटल जीरो, ये रहा जीरो, अगर एक रखेंगे यहां तो टी की पावर एक और एक ये रहा, दो रखेंगे तो टू टी स्क्वायर, तीन रखेंगे थ्री टी क्यू। तो हम लिख सकते हैं हमने क्या सीखा, h is the sequence of the generating function. तब लिखेंगे note, h is a sequence of generating function, क्या है, t upon one minus t का whole square. Clear. Fourth proof देखिए, to find the generating function of b k whereas b does not equal to zero. जब इस पर पूछ रहा है वो, तो बस जहां why not लगा हुआ है वहां बी के लग जाएगा। कैसे, इसके लिए now equal to आएगा, यहां पर लगा दीजिए चाहे यहां लगा दीजिए, one plus b t plus b square t square plus b cube t cube b four t four dot dot. यहां के की पावर जीरो रखोगे, के की जगह पे हम एच बनाएंगे तो टी की पावर यहां जीरो तो वन आ जाएगा, एक रखोगे तो इसके साथ लग जाएगा, दो रखोगे तो इसके साथ, तीन रखोगे तो इसके साथ, ठीक है। और ये कहां तक है, इन्फिनिटी। हमने क्या सीखा, विच इज जीपी. कैसे है जीपी ये भी बताते हैं। इसकी डिवाइड इसमें करो, चाहे इसकी डिवाइड इसमें करो, इसकी डिवाइड चाहे इसमें करो, सबका कॉमन रेशो सेम आएगा। Which is GP and common ratio B T. तो इंफिनिटी के लिए जीपी में क्या होता था, A upon one minus R. तो यहां क्या हो जाना चाहिए, वन, ए की जगह पे वन है, वन माइनस आर क्या है, बी टी। तो इसके लिए ये फंक्शन तैयार। क्लियर। अब हम आपको कुछ नया टॉपिक बताते हैं जो इसी से बन जाता है, ठीक है। तो चलिए इसको हम दोबारा लिखते हैं, फिर आपको बताते हैं नई नई सीक्वेंस। तो y t equal to y naught, y one t, y two t square, y three t cube, y four t four, y five t five dot dot, इतना ही बहुत है। अब इसको इधर माइनस में लाते हैं, माइनस के why not, तो क्या बचा यहां, y one t, y two t square, y three t cube, y four t four, y five t five. इसमें से टी कॉमन ले लो और उसकी इधर डिवाइड कर दो, समझ गए। Y t minus y naught upon t, तो यहां रहेगा वाई वन, यहां वाई टू टी, यहां वाई थ्री टी स्क्वायर, यहां वाई फोर टी क्यू, यहां वाई फाइव टी फोर। अब इसमें हमें सीक्वेंस देखनी है, तो इसे मैं कैसे लिख सकता हूं, सिग्मा एच इक्वल जीरो से infinity y h plus one और टी की पावर एच। अब आप चेक कर लीजिए, अगर यहां जीरो रखेंगे तो वाई वन बचेगा और इसका मान भी एक, तो देखो ये लिख रहा, जीरो के बाद वन रखेंगे तो वाई टू टी ये लिख रहा, दो रखेंगे तो वाई थ्री टी स्क्वायर ये लिख रहा। इसका मतलब क्या हुआ, y h plus one is a sequence of the generating function y t minus y naught upon t. अब लिख लेना खुद इसको, मैं और कैसे लिख सकता हूं ये, और देखो दूसरा देखो, यहां सेकंड टर्म में देखो, अब के मैं यहां तक माइनस ले रहा हूं, y t minus y naught minus के वाई वन टी, तो यहां बचा y two t square plus y three t cube y four t four dot dot. इसमें से टी स्क्वायर कॉमन लीजिए और उसकी डिवाइड यहां कर दीजिए, क्लियर। तो y t minus y naught minus y one t upon t square equal to यहां बचा y two plus y three t y four t square dot dot. इसे मैं कैसे लिखूंगा इसकी तरह, सिग्मा एच इक्वल जीरो से infinity y h plus two t की पावर एच। अब देखिए यूं ही रहने दीजिए। अगर आप यहां जीरो रखेंगे तो y2 बचेगा, इसका मान भी वन, ये लिख रहा है। एक रखेंगे तो ये, दो रखेंगे ये, तीन रखेंगे आगे। इसका मतलब फिर समझ लीजिए, y h plus two is the sequence of the generating function y t minus y naught minus y one t upon t square. अब मैं इस पर आपको टेबल बता रहा हूं कि सारे तो प्रूफ करके नहीं दिखा सकता, तो मैं छोटी सी टेबल भी बनाऊंगा और बारी बारी से क्वेश्चन प्रूफ करके दिखाऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए टेबल मैंने लिख दी है, दोबारा समझा देता हूं और फिर मैं क्वेश्चन करूंगा। टेबल आप याद कर लेना बहुत अच्छी तरीका से। अगर ये तो है GENERATING FUNCTION y t, तो उसकी सीक्वेंस होती है वाई एच। आइए, तो इस फंक्शन की सीक्वेंस कितनी बताई थी मैंने, वन निकलती है। One upon one minus t का होल स्क्वायर, इस फंक्शन की sequence h plus one, t upon one minus t का होल स्क्वायर, तो इसकी होती है h, h h plus one, इसकी हल करके नहीं दिखाई, ये याद कर लो, two t upon one minus t का क्यू होता है, यहां ये गलती कर गया। बी एच की मैंने अभी निकाली थी जीपी में one upon one minus b t. अब वाई एच की कितनी होती है, y t, y h plus one अभी सॉल्व करके दिखाया था, y t minus y naught upon t, तो इसकी सीक्वेंस अगर वाई वन टी और माइनस करें और टी स्क्वायर की डिवाइड, ये भी बताई है, तो इसकी sequence y h plus two, ये हो lambda one, lambda constant, y one t plus lambda two y two t, तो इसके अकॉर्डिंग इसकी sequence lambda one y one h plus lambda two y two h, यहां टू लिख रहा है, इसको बस यहां दर्शा दिया है। क्लियर? तो अब मैं आपको लगभग चार से पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूं, एक एक क्वेश्चन देखना, ठीक है। अगर आपको मेरी कोई वीडियो सर्च करनी हो किसी भी टॉपिक पर, तो जैसे कि आपको कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में सपोज करो लॉरेंट सीरीज सर्च करनी हो या टेलर सीरीज सर्च करनी हो, तो आप लिखेंगे Taylor series Bsc coaching aligarh, तो यूट्यूब पर सबसे ऊपर निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर आप वन देखिए, find the generating function of the sequence y h if y h equal ये ये सीक्वेंस दे रखी है, तो इसका GENERATING FUNCTION बताना है। टू का तो पता नहीं है, जिसकी सीक्वेंस वन होती है उसका GENERATING FUNCTION क्या होता है। We have by table, ठीक, the generating function function of the sequence one is, one की जिसका GENERATING FUNCTION क्या होगा ऑफ the sequence one का is one upon one minus t, पहला ही बताया था। सो that अगर सीक्वेंस टू हो तब क्या होगा, of sequence two is, तो यहां टू की मल्टीप्लाई हो जाएगी। अब हमें h का देखना है टेबल से, and the sequence one, the generating function of the sequence h is, तब इस h का होता है t upon one minus t का होल स्क्वायर। यहां देख सकते हैं ये लिख रहा, क्लियर। हमें चाहिए थ्री एच का, तो यहां में थ्री की मल्टीप्लाई हो जाएगी, so that the generating function dot dot sequence three h is कितना होगा, three t upon one minus t का होल स्क्वायर। देयरफॉर तब वाई एच बराबर इसका कितना निकलेगा, two plus three h. Two का GENERATING FUNCTION हमारा कितना निकला, two upon one minus t. Three h का हमारा कितना निकला, three t upon one minus t का होल स्क्वायर। चाहे तो आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। This implies two one minus t plus three t upon one minus t का whole square. This implies two minus two t plus के three t upon one minus t का होल स्क्वायर। दिखाई ना दे रहा हो तो मैं इधर लिखे देता हूं, टू प्लस के कितने बचेंगे, t upon one minus t का होल स्क्वायर। तो क्लियर समझ में आ गया, two plus three h sequence हो तो उसका GENERATING FUNCTION ये होगा। अब टू की जगह पे फाइव भी लिख सकते हैं, थ्री की जगह पे सिक्स भी, टेन भी, कुछ भी लिख सकते हैं। तो एक नया क्वेश्चन आप खुद बना के सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, h h minus one upon two. इसका तो हमें जनरल टर्म या फंक्शन जनरेटिंग मालूम नहीं है, लेकिन किसका मालूम है, h का, और h h प्लस वन का GENERATING FUNCTION क्या होता है। अभी मैंने लिखा था h h plus one two t upon one minus t का होल क्यूब, और h का होता है t upon one minus t का होल स्क्वायर। ये दोनों मैंने टेबल में लिखे थे। यहां ये क्वेश्चन दे रखा है, इसे हमें सेट करना है। कैसे, h अपॉन टू, इस h माइनस वन को मैं ऐसे लिख सकता हूं माइनस टू, देख लीजिए ऐसे लिख सकते हैं। अब इसकी डिवाइड कर दीजिए h upon two h plus one, इसमें करेंगे टू से टू कट जाएगा h। इसका मतलब मुझे h h plus one by two का चाहिए GENERATING FUNCTION, तो इस टू को इधर ले आइए, h h plus one upon two कितना आएगा, t upon one minus t का क्यूब। क्लियर मिल गया। तो चलिए हम लिखते हैं the generating function, generating function of sequence h h plus one by two is क्या होगा, t upon one minus t का क्यूब। ये शॉर्ट में लिख दिया GENERATING FUNCTION और सीक्वेंस। अब हमें h का निकालना है, the generating function of sequence h का क्या होगा, ये लिख रहा, यही लिखे देता हूं t upon one minus t का, so that required generating function, generating function क्या होगा, इसमें से ये माइनस हो रहा है तभी तो ये आंसर बन रहा है, इसका मतलब ये है, तो इसमें से इसको माइनस कर दो। क्या है question, h upon two h plus one minus h, this implies इसकी वैल्यू ये रही t upon one minus t का क्यूब माइनस एच की value t upon one minus t का स्क्वायर। चलिए सॉल्व कर लीजिए, t minus t one minus t upon one minus t का क्यूब, इसका मतलब t से t cut जाएगा, t square upon one minus t का क्यूब। इसको मैं सॉल्व करके ये बनाया था, ये तो इसका मतलब इसका आंसर है ये, तो ये हल होके क्या आया, h upon two h minus one, यही आपका GENERATING FUNCTION है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, find the generating function of the sequence y h. तो वाई एच किसमें निकलता था, पहले वो GENERATING FUNCTION की सीरीज बनाते, जो सबसे पहली लाइन लिखी थी, we have y t equals to y naught, y one t, y two t square, y three t cube, y four t four dot dot. लेकिन इज द सीक्वेंस पर दे क्या रखा है उसने, इफ वाई नॉट और वाई वन की वैल्यू जीरो, और एक शर्त दे रखी है वाई एच को मान वन इफ जब h is greater than one हो। कहने का मतलब इसकी वैल्यू दोनों की तो जीरो है, लेकिन वाई एच को मान वन है, इसका मतलब यूं वन यूं वन यूं वन यहां वन, सब जगह वन वन है। क्लियर, क्योंकि वाई एच की वैल्यू वन है, लेकिन कब, जब h is greater than one, तो या को मतलब या को मान या को जीरो कह दें, या तो आगे चलोगे तो सबकी वैल्यू कितनी है, वन वन है। तब वाई टी ये जीरो ये जीरो, यहां के बाद यहां को मान वन, तो यहां टी स्क्वायर, फिर टी क्यू, फिर टी फोर, ऐसे ही टी फाइव डॉट डॉट। अब ये GENERATING FUNCTION क्या बनेगा वो देखना है। इसमें से t square common, one plus t plus t square plus t cube dot dot, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, वन माइनस टी की पावर माइनस वन। आप इसे खोलेंगे तो ये लिख जाता है, इसे मैं ऐसे भी लिख सकता हूं t square upon one minus t, यही आपका आंसर है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। Find the sequence Y H having the generating function Y T given y, Y T equal ये दे रखा है फंक्शन, तो मुझे सीक्वेंस निकालनी है। अब सीक्वेंस क्या होगी, अब तक सीक्वेंस दे रखी थी तो मैंने GENERATING FUNCTION बताया आपको, अब ऑलरेडी GENERATING FUNCTION दे रखा है तो आप सीक्वेंस बताइए। देखिए मैं पूरी मेहनत करता हूं कि आपके लिए एक एक पॉइंट समझ में आए, तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके, और अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करें जिससे कि आपको जितना बेनिफिट हो, अगर आप अपने फ्रेंड से प्यार करते हैं तो उसको भी उतना ही बेनिफिट हो, ठीक है। तो प्लीज आप सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करें। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। इसे मैं कैसे लिख सकता हूं, थ्री वन माइनस टी का inverse plus one minus two t का इनवर्स, कोई शक? चलिए थ्री इसे खोल दीजिए, one plus t plus t square plus t cube plus t four plus इसे खोल दीजिए, one plus two t plus two t का स्क्वायर प्लस टू टी का क्यूब प्लस टू टी का फोर डॉट डॉट। कोई शक? चलिए थ्री की मल्टीप्लाई कर दीजिए इसमें, three plus three t, three t square, three t cube, three t four dot dot plus one plus two t plus two का स्क्वायर टी का स्क्वायर प्लस टू का क्यू टी का क्यू, टू की पावर फोर टी की पावर फोर डॉट डॉट। अब इन्हें प्लस कर दीजिए, three plus one plus t का कॉफिशिएंट थ्री प्लस टी का कॉफिशिएंट टू बाहर टी, अब टी स्क्वायर के कॉफिशिएंट थ्री प्लस टू का स्क्वायर बाहर टी स्क्वायर, अब टी क्यू का कॉफिशिएंट थ्री प्लस टू का क्यू बाहर टी का cube plus three plus two की फोर बाहर टी की फोर। चलिए तो अब इसे सीरीज में हम कैसे लिखेंगे, सिग्मा एच इक्वल जीरो से इन्फिनिटी थ्री प्लस टू की पावर एच और टी की पावर एच। आप यहां जीरो रखेंगे समझ लो, तो यहां टू की पावर जीरो का मान वन, तो थ्री प्लस वन और ये भी वन, देखो ये लिख रहा। अगर आप एक रखेंगे जीरो के बाद एक, तो यहां थ्री प्लस टू बाहर टी ये लिख रहा। अगर दो रखेंगे तो थ्री प्लस टू का स्क्वायर टी स्क्वायर ये लिख रहा। तब इसकी जो सीक्वेंस है वो वाई एच होती है, तो मैं कंपेयर कर देता हूं, एच इक्वल जीरो से इन्फिनिटी वाई एच टी की पावर एच, इसीलिए सीक्वेंस वाई एच इज कितनी है, थ्री प्लस टू की पावर एच। क्लियर हो गया?